हलो दोस्तो आज हम आपको दिखाएंगे घर में घी बनाने का प्रोसेस तो ये रहा हमारा दूद से जो मलाई जो हम लोग स्टॉप करके रखा था तो सबसे पहले हम इस दूद के मलाई को ग्रैंडर में डालके ग्रैंड करेंगे तो यही से शुरू होता हमारा की मेकिंग का तो आईए देखते है तो हम मलाई को ग्राइंडर से निकाल के एक ऐसा बॉल में रखते है जहाँ हम उसको थोड़ा हिलाने होगा अभी तो हम मिक्स करने का बात जब वो थोड़ा थिक हो जाते है उसके बार उसको धोना होता है तो धोने का बार हम मलाई को कड़ाई में डाले है अभी यह रहा और ये अभी तब तक हम इसको कड़ाई में रखना परेगा तब तक उसका पानी सुप ना जाते और जब सुप जाते है पानी तब वहां से निकलेगा घी इसको हमको कड़ाई में थोड़ा दे रखना होगा तो अभी हम देख रहे हैं कि मलाई में जो पानी था वह काफी सुप चुका है और अभी धिरे-धिरे खी हो रहा है तो यहां देखिए यह जो आपका मलाई अभी जल रहा है पुरी तरह कलर चेंज हो चुका है ब्राउनिश कलर जो है यह अपका घी बन रहा है अभी यह हम गैस बन कर चुके है अभी तो आपका घी तैयार हो चुका है तो यह था खी बनाने का एक प्रोसेस घी बनाने के और भी बहुत सारे प्रोसेस है तो हम लोग इसी प्रोसेस से घी प्रिपेर करते हैं घर में तो मुझे मैं आशा करता हो कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा और अगर आपको अच्छा लगा हो तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब जरूर की कीजिएगा तो बहुत बहुत धन्यवाद मेरा वीडियो देखने के लिए और देखते रहे ही मेरे चैनल डैनियर व्लोग करते हैं?